राहुल गांदी के सदन में दिये गए भाषवन के बाद लोगों को उनमें काफी बदलाव नजर आ रहा है जिसके चलते अब राहुल गांदी की तारीफ भी होने लगी है ऐसे में कहा ज़ा सकता है कि राहुल गांदी राजुनितिक गलियारों में धीरे धीरे अपनी पहचान बना रही है बता दें कि अभी हाल ही में चुराग पास्वान ने राहूल गांधी की ज्रमकर तारीफ की तारीफ करते हुए चुराग ने राहूल गांधी को एक दूर दर्शी नीता बताया है दरसल चुराग पासवान एक निजी टीवी चौना के कारिक्रम में पहुंचे थे जहां उन्होंने एक सवाल का जवाब देते हुए कहा था कि राहूल गांधी एक विजनरी नीता है जिसके बाद चुराग पासवान का ये बयान सोशल मीडिया पर ट्रम कर वारल हो गया आपको बता दें कि चुराग पासवान मोदी सरकार में केंद्रिय मंत्री है और उन्होंने एंडिय में रहते हुए विपक्ष्री नेता के तारीफ की है वहीं आपको ये भी बता दें कि चुराग पहले नहीं है जिन्होंने राहूल गांधी के तारीफ की है इस लिस्ट में पहला नाव अमेटी के पूर्वसांसद स्मृति इरानी का आता है जिन्हें आपने हमेश्रा राहूल गांधी पर तंजुकस्ति हुए देखा होगा चाहे अच्छा लगे या बुरा लगे या फिर बचकाना लगे लेकिन वो अब अलग राजुनीती कर रही है यानि स्मृति का कहना है कि राहूल गांधी के राजुनीती में बदलाव आया है उन्हें लगता है कि उन्होंने सफलता हासिल की है वहीं चुराग पासवान ने भी राहूल गांधी को लेकर अपने विचार साफ कर दिये हैं कि वो उनकी नजरों में दूर दर्शी नीता है